Hello everyone, welcome to my channel Aru ki rasoi में आप लोग का स्वागत है। कैसे हो माय फैमिली? I hope आप लोग अच्छे होंगे। फर्स्ट पार्ट मैंने कल शेयर कर दी थी और सेकंड पार्ट आज शेयर कर रही हूँ। उससे बचे भरावन से मैं cutlet बनाऊँगी। एक पापड़ ले ली हूँ, 50 ग्राम पोहा ले ली हूँ। पोहा को चूरा भी कहा जाता है। एक पानी से धुलकर मैंने पोहा को उसके बाद भिगो दिया था और वो फूल गया। अच्छे से आलू में मैश कर लेंगे। आलू हमारी मैसी मैसी हो गई है। अब उसमें एक पापड़ डाल लेंगे, उसको भी रफली पहले तोड़ लेंगे, फिर जो है और बारीक उसको हाथों से तोड़ के कर लेंगे। जो फर्स्ट पार्ट मैंने शेयर किया था कल, तो वो वीडियो ज़्यादा लॉन्ग हो जाती और आप लोग पूरा देख नहीं पाते, तो मैं सोची सेकंड पार्ट भी शेयर कर दूं। उसके भरावन से बचे हुए आलू से जो भरावन बनाई थी आलू का मिक्स वेज करके, उसका मैं क्या बना रही हूँ, potatocutlate. तो ये कैसे बनेगा, हाथ में थोड़ी सी तेल लगा लेंगे और मैंने पापड़ को और भी बारीक कर दिया था, पहले रफली उसको फोड़ दिया, फिर हाथों से बारीक करके रेडी कर ली। cutlet का जिस तरह आप लोग शेप देना चाहें उस तरह आप कर सकते हैं। और जो मैंने पहले घोल बनाई थी उसमें से जो थोड़ा सा घोल बचा था उसका यूज इसमें हो जाएगा। तो क्या कर रही हूँ, जो ये इसमें पोहा डाली हूँ मिक्स करके आलू में, उसको cutlet का शेप दे दे रही हूँ, फिर घोल में डाल के फिर जो है सेवई और पापड़ को उसमें लपेट दे रही हूँ। अच्छे से बहुत ही टेस्टी बनेगा, एक से एक परसेंट गारंटी देती हूँ, इतनी टेस्टी इतनी टेस्टी लगेगी ये। आप बार बार इस तरह cutlet बनाएंगे, मुझे तो बहुत पसंद आया और आप लोग भी ट्राई करिए। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को आगे तक शेयर भी करिएगा। माय फैमिली माय व्यूवर्स। तो इस तरह एक एक करके सारे cutlet को मैंने रेडी कर लिया। देखिए कितने अच्छे से हो रहे हैं, बहुत ही सुंदर दिख रहे थे। मैं आपको क्या बताऊं, ऐसे तो वीडियो में आप लोग देख रहे हैं बट ओरिजिनलिटी में इतनी खूबसूरत दिख रहे थे, मन ही नहीं कर रहा था इसको मैं फ्राई करूं फिर। तो इस तरह सारे cutlet को रेडी कर ली। अचानक अब लाइट भी जा रही है तो अब गैस पे कर दूंगी क्योंकि लाइट कट हो रही है। मैं पहले उस फर्स्ट वीडियो में बताई थी, इसी वजह से सारी चीज़ों को एक साथ करके एक एक करके कर लिया था। अब इसमें भी कर लेती हूँ जो है सारे। आप चाहे तो बै-, दो बैच में कर सकते हैं, लेकिन लाइट चली जाती है, थोड़ी सी अंधेरी हो जाती है तो वीडियो की क्वालिटी थोड़ी सी लो हो जाती है, तो लाइट के लिए व्यवस्था तुरंत करना पड़ता है।
तो देखिए, जहाँ तक हो सकता है उतनी अच्छी क्लियरिटी से हम आपको शो कर रहे हैं। इस तरह थोड़ी सी चाकू की सहायता से चला लेंगे। अगर कलची आपके पास हो तो कलची से ऐसे चला लेंगे, इस तरह घुमा लेंगे और थोड़ी सी एक तरफ़ से अगर सीख जाए तो दूसरी तरफ़ भी उलट पलट कर लेंगे। ऐसे उलटते पलटते इसको सेक लेते हैं। मैं सैलो फ्राई कर रही हूँ, अगर आप लोग चाहें तो डीप फ्राई कर सकते हैं। डीप फ्राई करेंगे तो और भी फास्ट हो जाएगा। मैं शैलो फ्राई इसको क्रिस्पी करके बनाऊँगी। तो इस तरह उलट पलट करके इसको दोनों तरफ़ से सेक लेंगे। देखिए कितना अच्छा ये दिख रहा है। ज़रूर ट्राई करिएगा, इतना क्रिस्पी इतना टेस्टी लगेगा कि आप बार बार ऐसे बनाएँगे और एक पापड़ से कई सारे cutlet आपके रेडी हो जाएँगे। इस तरह आपका ये नाश्ता तैयार कर लेंगे और धीरे धीरे इसको मीडियम फ्लेम पे भूनते जाएँगे क्रिस्पी होने तक। दोनों तरफ़ से उलट पुलट मैंने कर दिया। एक तरफ़ से और भुना जाए, ये अच्छे से फ्राई हो जाए, उसके बाद इसको उतार देते हैं, फिर प्लेटिंग कर देते हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर ज़िंदगी जीना है तो ढंग का जिए, अगर ज़िंदगी जीना है तो ढंग का जिए, ढोंग का नहीं। ढोंग करने वाले बहुत हैं और ज़िंदगी ढंग से जीने वाले बहुत कम। तो इसीलिए ज़िंदगी जब भी आप लोग जिए तो ढंग से जिए कि आपको हर कोई याद करे। देखिए कितनी अच्छे से क्रिस्प हुआ है। लीजिए आप लोग खा लीजिए। Please support me my family my viewer. Thanks for watching. Have a nice day. Bye bye.